पिछले कुछ सालों से जलवायु में हो रहे परिवर्तन के बीच किसानों के सामने अब खेती में बदलाव करने के लेकर रुचि देखने को मिल रही है। वहीं किसान कितना कुछ बदल रहे हैं और कितना कितना कुछ खेती में बदलाव करने के बारे में सोच रहे हैं, इसको लेके हम पहुंच गए हैं कैमूर जिले के मोहनिया प्रखंड अंतर्गत आने वाले अकोढ़ी मेला पंचायत। समस्या ये है कि किसान पिछले कुछ सालों से देखने को मिल रहा है कि जिस तरह से मौसम में और जलवायु में बदलाव हो रहे हैं, उसके बाद से किसान फसल तो खेत में लगा रहे हैं, लेकिन वो अनाज उनके खेतों तक पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा, ये संशय उनके दिमाग में हमेशा घूम फिर रहा है। और इन संशयों का निदान क्या है, इसको जानने के लिए और किसानों के जो जलवायु परिवर्तन हो रहे हैं उस बीच में खेती में क्या कुछ बदलाव करने के बारे में सोच रहे हैं, यही जानने के लिए हम पहुँचे हैं किसानों के बीच और जानते हैं कि क्या कुछ कहते हैं। तो पहले एक किसान है हमारे साथ, इनसे हम बात करते हैं। क्या नाम है सर?
पिंकू कुमार सिंह।
अच्छा, ये तो कुल्हड़िया सिवान है या कुछ और?
नहीं नहीं, आला डाही गांव है और हरकपुरा मौजा है। हरक
हरकपुरा, माफ़ी चाहता हूँ मैं कुल्हड़िया बोला था, आलाडाही गांव है और वो थोड़ा सा आसपास है इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो गया। तो सर क्या है, जिस तरह से मौसम बदल रहे हैं, जलवायु परिवर्तन हो रहा है, पिछले कुछ सालों से ये देखने को मिला कि किसान फसल तो लगा रहे हैं लेकिन मेन टाइम पे बारिश हो जाती है, जिस समय बारिश की ज़रूरत नहीं होती है, चाहे गेहूं में चाहे धान में। तो क्या
जहाँ जहाँ आप खड़े हैं
हम्म।
इस पर जलवायु परिवर्तन के चलते 20 साल पहले जितना आप धान का पौधा देख रहे हैं इसमें सब में दलहन तेलहन मतलब रबी फसल केवल एक फसल होता था।
हम्म, अच्छा।
हाँ, धान होता ही नहीं था।
हम्म।
धीरे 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 जलवायु परिवर्तन के चलते लोगों ने बोरिंग किया, फिर उसके बाद तरह तरह का अपना साधन बनाए। साधन बनाने के बाद लोग धान का खेती करने लगे, मतलब धान और गेहूं दोनों फसल होने लगा। अब किसान ये सोच रहे हैं कि धान के समय या गेहूं के समय बिना समय बरसात हो जा रहा है, बोए तौर पर भी हो जाएगा रबी में और काट काटने के समय भी हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस समय दोनों समय किसानों को भारी नुकसान का
सामना करना पड़ा।
सामना करना पड़ रहा है।
हम्म।
इसके चलते किसान अब धान और गेहूं को छोड़ के दूसरे फसल के तरफ नहीं, फसल तो मान लीजिए मिट्टी के अनुसार होता है, मिट्टी के तरह मिट्टी के तरह परिवर्तन होगा।
हम्म। हम्म।
तो मान लीजिए हम लोगों के यहाँ जैसे मक्का कहा जाता है तो मक्का का खेती संभव नहीं है, कब पानी आ जाएगा भर जाएगा तो मान ले समझिए कि ख़त्म हो जाएगा।
नहीं नहीं
फिर उसके बाद वही चीज़ केला भी है, तो केला कब पानी लग जाएगा, अपने बस में नहीं है पानी। आज ये सारी फसलें जहाँ पानी बस में हो वहीं है।
हम्म। तो किसान तो क्या सोच रहे हैं, दिमाग में चल क्या रहा है?
कि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं दूसरे व्यवसाय की तरफ़ बढ़ रहे हैं।
हम्म।
अब देखिए कहाँ तक संभव।
बदलाव सोचा जा रहा है धान गेहूं के अलावा भी अब दूसरे अ, हम्म।
हाँ बदलाव हाँ बदलाव सोचा जा रहा है। मान लीजिए कहीं ना कहीं तालाब लोग खोद रहे हैं बकरी पालन के छोटे छोटे लोग हैं जो कि हाँ हाँ बकरी पालन के लिए भी सोच रहे हैं।
हम्म। बाड़ी बनाया जा रही है। हम्म।
फिर उसके बाद मछली पालन भी है मुर्गी पालन भी है। मतलब कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पूंजी लगा के लोग अपना व्यवसाय करना चाह रहे हैं।
शुरू कर अब सोच रहे हैं केवल इस पे निर्भरता अ, निर्भर नहीं रहना चाह रहे।
हाँ। नहीं है, नहीं नहीं।
अ, उमर सर अ, क्या नाम है आपका?
नारद
हाँ,
नारद
नारद
नारद जी। कितना कुछ बदला है आपके सिवान में पिछले दस या पचास सालों में, और कितना आप देख रहे हैं कि अब बदलाव करने की ज़रूरत है?
तो अब तो चैती अगहनी बरसात हो जाता तो सब्ज़ी बनते यहाँ का तो कहबे कैली हैं कि भाई कतकल के नुकसान हो जा रहा है।
हम्म हम्म।
अभी पानी टाइम से नहीं मिलता
कुछ नया खेती के बारे में सोच रहे हैं?
कहीं नहीं स्वयं मुर्गी पालन बकरी चाहिए गरीब हाँ हाँ यही है कोई चीज़ हो कि हम लोग जी सके उससे हमारे।
यही सब इसी उसके अच्छा, सरकार की सुविधाएं कित आपका नाम?
हीरा बिंद
हीराबेन जी, कितना पहुंच रहा है सरकार की सुविधाएं जो जलवायु परिवर्तन की बातें सरकार कर रही है, कह रही है कि धान के अलावा ऊंचे इलाकों पे आप मक्का की खेती करिए या अन्य अन्य चीज़ों के बारे में बता रही है, क्या कुछ कहाँ एक ब्रेक है, कुछ लगता है कि
कहाँ मिल रहा तो मक्का हाँ तो मक्का खेती कहाँ से हुई है उपजबे नहीं करी।
नहीं मक्का के मान लीजिए नहीं, और भी फसलों की बातें हो रही है, बागवानी की बातें कर रही है, अलग अलग चीज़ों की बातें कर रही है, तो सरकार की जो योजनाएं हैं या जो चीज़ें पहुंच रही, वो हर चीज़ जानकारियाँ आप लोग तक पहुंच पाती हैं या नहीं पहुंच पा रही है?
बागवानी तो मिल के होबे करी। काहे पहुँचने बा।
पहुंच जाती है आराम से।
हम हमारे हमारे समझ से पहुँचता नहीं है।
कहाँ पहुँचता कहाँ पहुँचता है?
सारा चीज़ पेपर पेपर पेन पर केवल हो जा रहा है।
बागवानी
पेपर पेन के चलते जब तक हम लोगों के पास पहुँचता है तब तक क्या कि सिस्टम ही बंद, अब काम ख, काम ख़त्म, अब कुछ है ही नहीं।
बंद होते।
कि अब किसान सोच रहे हैं खेती को व्यवसाय के तौर पे करने के लिए और उसकी ओर कदम बढ़ा रहे हैं। तो कैमूर का ये इलाका कभी धान का कटोरा कहा जाता है, लेकिन इस धान के कटोरे के बीच में अब किसान अन्य खेतियों की ओर भी थोड़ा सा रुचि दिखा रहे हैं और इस रुचि में सरकार की भी सहभागिता थोड़ी सी आगे और आने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी भी कई तरह की योजनाएं किसानों के पास नहीं पहुंच रही है या उनकी जानकारी उन्हें नहीं मिल रही है। तो ये तमाम चीज़ों को लेकर सरकार को एक बार सोचने की ज़रूरत होगी। खेती, कृषि और पशुपालन और ग्रामीण क्षेत्र की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए kisan tak. नमस्कार।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।